नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आ गया हूं आप सभी के बीच में कुछ वैकेंसीज लेके। और इस वैकेंसी को जानने से पहले मैं आप सभी को बताऊंगा कि इसके लिए आपको कितने फीस पेड करने होंगे। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि ये पोस्ट कितनी जारी की गई है। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि एक्सपीरियंस देना होगा कि नहीं, आपको सैलरी क्या मिलेगी, आपको और फैसिलिटीज़ मिलेगा कि नहीं, कब से कब Apply कर सकते हैं, इन सभी के बारे में फुल डिटेल्स आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और दिखाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आप चैनल ansh study guru पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही में बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिएगा जिससे नई वीडियो की जानकारी आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि जो NTPC लिमिटेड में वैकेंसी आई हुई है उसमें कौन से स्टूडेंट Apply कर सकते हैं और एक्सपीरियंस अगर बात आती है तो एक्सपीरियंस की एक्सपीरियंस कितना देना होगा, इसके बारे में भी आपको फुल डिटेल्स बताऊंगा। चलिए देखते हैं दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं मेंशन है NTPC लिमिटेड। अब यहां आप देखिए जो वैकेंसी आई हुई है NTPC looking for experience professional in the area of combined cycle power plant O and M on fixed term base as per details given below. यानी कि आपकी जो पोस्ट है वो एग्जीक्यूटिव के लिए है, combined cycle power plant O and M के 50 पोस्ट जारी किए गए हैं और 5 ईयर के लिए, 5 ईयर के लिए आपके 50 पोस्ट जारी किए गए हैं और जिसकी एक साइकिल होगी, कंबाइंड साइकिल होगी, किसी भी एरिया में इनको भेजा जा सकता है। अब बात आती है कि कब से कब Apply कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसकी बात करेंगे। ये Apply करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आप जान लीजिए कि 27 अक्टूबर से स्टार्ट हो गया है ऑनलाइन आवेदन फॉर्म। इसका लास्ट डेट है 10 नवंबर तक आप Apply कर सकते हैं। जी हाँ साथियों, आप सही सुन रहे हैं कि 27 अक्टूबर से आप Apply कर सकते हैं और कब तक, 10 नवंबर तक। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। आइए क्वालिफिकेशन की तरफ बढ़ते हैं और बात देख लेते हैं कि क्वालिफिकेशन हमारा क्या लगेगा। और हम जूम करके आपको दिखाएंगे, इसमें आएंगे तो देखिएगा यहाँ क्वालिफिकेशन में देखिए लिखा हुआ है degree in electrical, mechanical, electronics, instrument engineering from recognised university institution. Experience requirement minimum 2 years post qualified experience in combined cycle power plant यानी कि project in installed capacity in the 100 megawatt और more design construction and operation and maintenance department. कहने का दोस्तों साफ साफ मतलब यह है कि आपने बीटेक किया हो इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स से या इंस्ट्रूमेंटेशन से, और साथ ही में आपको एक्सपीरियंस देना होगा 2 साल का, 100 मेगावाट का प्लांट हो, उससे कम का ना हो, उससे ज़्यादा का प्लांट हो तो चलेगा। आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस वहाँ का होना चाहिए। आप ऑपरेशन में काम किए हो या कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट में किए हो या फिर आप मेंटेनेंस में हो तो आपको ये जॉब मिल सकती है। अब बात करते हैं रिक्वायरमेंट, अब बात करते हैं कि आपको सैलरी कितनी दी जाएगी। सैलरी की बात आती है तो कि इसमें मंथली के कंसंट्रेट जो आपको दिए जाएंगे वो नब्बे हज़ार रुपये। जी हाँ साथियों, नब्बे हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। कंपनी के साथ में आपको ये भी बता रही है कि एच आर ए अलग से दिया जाएगा, नाइट शिफ्ट अलाउंस दिया जाएगा, medical facility for self spouse and 2 children, यानी कि आपके, आपके मैडम के साथ में 2 बच्चे का भी आपको दिया जाएगा फैसिलिटी। अगर आप इस फॉर्म को Apply कर सकते हैं, आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको दिया जाएगी इतनी सारी फैसिलिटी अगर आपका ज्वाइनिंग होता है तो NTPC में। अब एज लिमिट की बात आती है, एज लिमिट 35 वर्ष अगर आपके हैं गवर्नमेंट के उस हिसाब से तो आपको ये जॉब कंफर्म है मिलना। और कुछ डिटेल में बात करेंगे जैसे कि आप फॉर्म को Apply कैसे कर पाएंगे, उसके लिए आपको फीस कितनी पेड हो करने होंगे। तो दोस्तों आप यहाँ स्क्रॉल कर दिया मैंने और जूम भी कर दिया, यहाँ देखिएगा लिखा है how to apply, interested candidate should be log on to our website careers dot N T P C dot co dot in पर विजिट कीजिएगा। उसके बाद कैरियर सिलेक्शन है W W W dot N T P C dot co dot in पर apply. No No others main mode application shall be accepted. Candidates are required process in the valid mail ID. NTPC will not responsible for bouncing back any mail sent to candidate. Candidate belonging to general ESWS category are required to pay non-refundable application fees 300 rupees. SC, ST, PWD, X, M category female need not pay the application fees. कहने का दोस्तों साफ-साफ मतलब यह कि अगर आप EWS और फिर आप जनरल कैटेगरी से है या ओबीसी कैटेगरी से है तो आपकी ये पैसे वापस नहीं किया जाएगा, नॉन रिफंडेबल है, आपको तीन सौ रुपये पेड करने होंगे। साथ ही में बताया जा रहा है कि एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी के लिए अगर स्टूडेंट Apply करते हैं या फीमेल Apply करती हैं तो उनके लिए कोई भी फीस नहीं देना होगा, इनका ऑलरेडी हो जाएगा। अब बात आती है कि फीस कैसे करना है। ऑनलाइन, इसमें ऑफलाइन दोनों मोड से आप पेमेंट कर सकते हैं। ऑफलाइन डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू से कर सकते हैं या उस अकाउंट नंबर पे पे कर सकते हैं। और दूसरे नंबर पे आता है डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर चालान के माध्यम से आप पेमेंट को दे सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से रहा, कुछ इस प्रकार से रहा आपका ये जॉब डिटेल्स। और अगर कोई डाउट हो या कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। मैं आपको लास्ट डाउट क्लियर करना चाहूँगा कि जो ये पोस्ट है वो यू आर यानी कि 22 पोस्ट है और ई डब्ल्यू एस यानी कि 5 पोस्ट है। ओबीसी कैटेगरी के जो स्टूडेंट उनका 11 पोस्ट है और जो एससी के हैं उनका 8 है, जो एसटी के हैं उनके 4 है, यानी कि टोटल ये 50 सीटें उपलब्ध कराई गई हैं। एक बार जाते जाते आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आप Apply करना चाहते हैं तो 27 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है फॉर्म और 10 नवंबर लास्ट डेट है इसका। फटाफट Apply कर लीजिए। अगर किसी भी प्रकार की दिक्कत आए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। Okay, all the best.